Hello everyone, welcome to NEET UG in 10, brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का largest online learning platform है, यहां आपको मिलती हैं daily life classes, life test and quizzes, structured courses and unlimited access, 24-7 हमारे जितने भी video lectures हैं, जितने भी study materials हैं, उनकी, लेकिन उसके लिए आपको हम से जुड़ना होगा, Unacademy learning app डाउनलोड करिये, Google Play Store पर जाके, या फिर iOS App Store पर जाके, and then आपको लेना होगा, NEET UG का हमारा page subscription, हमारे सारे features unlock करने के लिए, उसके लिए आपके पास कई options है, 1, 3, 6, 12, 24, since NEET UG का syllabus काफी वास्ट है, थोड़ा time taking होता है, इसलिए एक साल या दो साल का package, सबसे आदा popular and most recommended है, और आप देखेंगे कि एक साल के package में, आप सिर्फ जो 30,000 का है, उसमें सिर्फ आप 6,000 अट करते हो, तो मिलता है 2 साल का package, तो especially जो बच्चे अपने तियारी शुरू कर रहे हैं, 11 में हैं, 12 में हैं, उनके लिए एक साल या दो साल का package, बहुत ही ज़ादा advantageous and सबसे ज़ादा recommended है, इतना ही नहीं अगर आप मेरा referral code, लव 10 अपनी स्क्रीन पे नीचे red में देख सकते हूं, ये लगाओगे तो मिलेगा extra 10% का off, जो भी हमारी base prices हैं, मेरा नाम लवकिशोव श्रिवास्तवा है, मैं गिल यूनिवर्सिटी कानडर, मैं as a researcher मैं समय काम कर रहा हूं, और आप personally मुझ से जुड़ना चाहते हो, तो मैंने अपना telegram link नीचे add कर दिया है, तो अब हम बात करेंगे, हमने root की बात कर ली, stem की बात कर ली, अब बात करेंगे, जो पत्ती होती है plant में, जिसको बोलते हैं leaf, ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले क्या देखेंगे, the leaf is laterally, generally flattened, flat होता है, पत्ती तो ऐसा कोई हो गए नहीं जिसने नहीं देखियोंगी, तो बिल्कुल flat सा structure होता है, ठीक है न, कहाँ पे होता है, stem पे, last time भी आपने बात की थी है, अच्छा, कहाँ से develop करता है, node याद होगा आपको, it develops at the node and bears a bud in its axle, ठीक है, तो यह देखो, यह leaf है, ठीक है, leaf यह जैसे इधर में diagram बनाता हूँ, यह है आपकी stem, इससे एक axis निकलता है, जिसको बोलते है, ptol, ठीक है, ध्यान रगना, ptol हो गया, ठीक है, तो यह और ptol के बीच में जो gap आता है, इसको हम बोलेंगे axis, ठीक है, तो axillary bud, यहाँ पे भी एक bud प्रेजेंट होती है, जिसको बोलते है, axillary bud, क्या काम है, क्या है, सब आगे हम अभी देखते हैं, क्या होगा, the axillary bud, later develops into a branch, ठीक है, तो leaves से जो branch निकलती है, वो कहां से आ रही है, अब आपको पता है, जो axillary bud है, leaves originate from shoot apical meristems, and are arranged in an acrobatical order, तो यह ध्यान रखना, आपकी leaf A कहां से रही है, यह important है, apical meristems, meristems हमने बताया था, meristematic tissue जो होते हैं, जो actively divide होता हुआ होता है, ठीक है, तो नीचे भी हमने देखा था है, root system में भी, shoot system में भी present होता है, and वहीं से leaves आती है, leaves का main काम क्या है, सब को पता है, जादे तर leaves green होती है, green होंगी तो क्या होगा, chlorophyll होगा, chlorophyll होगा, तो काम क्या होगा उनका, photosynthesis का, ठीक है, इसलिए they are the most important vegetative organs for photosynthesis, ध्यान रखना, और देखो, leaf के क्या part होंगे, एक हो गया, यह जो main leaf की body, आपको देख रहे हैं, यह हरी हरी, जो flat structure है, इसको हम बोलते हैं, lamina, ठीक है, और क्या होता है, यह देखिए, ptol, मैंने आपको अभी बताया था, यह ptol, जिससे यह stem से connected है, this is known as ptol, और यह ptol भी जहां connected है stem में, इसको हम बोलेंगे, leaf का base, ठीक है, तो यह leaf के basic जो parts हैं, यह आप देहन रखिए, तीन parts होते हैं, मोटा मोटा देखा जाएगा, तो एक हो दोगा leaf base, ptol, and lamina, अच्छा, अब क्या है, the leaf is attached to the stem by the leaf base, and may bear two lateral small leaf like structures called stipules, ठीक है, कभी कभी यह देखो, यहाँ पर यह दिख रहा है, छोटे से, जहाँ पर यह arrange है, वहाँ पर leaf like structure, छोटे छोटे अगर यह, वहाँ से emerge करते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, stipules, तो stipules अगर exam में पूछता है, तो अब आपको पता है, कि कहाँ पर मिलता है, और क्या चीज है वो, ठीक, अच्छा, अब monocots की अगर बात की जाए, क्या होगा leaf base, बस जान लो, leaf base क्या हो गया, वो point जहां से वो stem से attach है, तो यह leaf base expand करके, cover कर देता है, जो भी stem है, चाहे उसको पूरी तरीके से cover कर रहा है, या फिर कुछ-कुछ parts को कर रहा है, तो दियान रखना, किस में होगी यह चीज, is monocots में, ठीक, अच्छा, अब बात आती है, कुछ leguminous plants, जो legumes होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपने डाल का, डाल होती है, उसमें leaf base में become swollen, ठीक है, यह जो leaf base है, यहाँ पे यह ऐसे, swollen हो सकता है, जिसको हम क्या बोलेंगे, polyvinus, तो polyvinus पे क्या question बन गया, एक तो कहाँ मिलता है, leaf base पे, ठीक है, और दूसरा किन plants में मिलेगा, जो leguminous plants होते हैं, तो बहुत छोटी छोटी basic चीज़े हैं, लेकिन इन सब में confuse मत होना, एक एक टर्म, क्या है, अगर आप से stipule पूछता है, तो आप stipule जानो क्या है, अच्छा, पीटियोल का क्या काम हो गया, सबको पता चल गया, समझ में आ गया, पीटियोल हेल्प होल्ट दबलेड तु लाइट, ठीक, लॉंग थिन फ्लेक्सिबल पीटियोल्स, अलाव लीफ बलेट्स टु फ्लटर इन विंड, तो आप क्या होगा, अगर लीफ सीदी, यह है आपका स्टेम, इससे सीधे लीफ अगर जुरी होगी, तो आप इमाजिन कर सकते हैं, कि लीफ का मूवमेंट तो कमी नहीं होगा, लीफ का मूवमेंट कितना रिस्टिक्टेड होगया, लीफ ज़्यादा मूवी नहीं करेगी, लेकिन अगर यह extend हो रही है पीटियोल से और जो पतला सा है तो इसमें movement ज़्यादा हो जाएगा ना ज़्यादा हो जाएगा जिसके कारण से leaf ज़्यादा exposed होगी fresh air से ठीक है ना तो यह ध्यान रखना अच्छा the lamina और the leaf bed यह यह जो part हुआ यह जो main part हुआ इसको हम lamina बोलते हैं अभी हमने discuss किया था is the green expanded part of the leaf with veins and veinlets अब अगर आप ध्यान से आपने डियाग्राम भी बनाते होगे बचपन में तो यह leaf होती है इसमें ऐसे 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 बनाते हो ना बिल्कुल बच्चों अला डियाग्राम मैंने बना दिया तो यह जो चीजें आपको दिख रही हैं यह इनको हम बोलते हैं veins और mid rib ठीक है तो there is usually a middle prominent vein which is known as the mid rib अब इसी mid rib से क्या देखा आपने veins या veinlets जो भी आगे निकलनी होंगी वो निकल रही है ठीक है veins अच्छा आप काम क्या हो गया veins provide rigidity to the leaf plate पहला काम तो आपने देखा अगर यह veins नहीं हो मानलो leaf सिर्फ ऐसे है सिर्फ तो अब देखो यहाँ प लेकिन अब अगर ऐसे veins present आ गई तो एक तरीके का इसको indirect skeleton मिल गया ठीक है एक तो वह हो गया कि rigidity provide करेगी दूसरा अब इस cell को इस cell को भी तो पानी चाहिए mineral चाहिए food चाहिए या फिर यह जो food बना रहा है उसको बागी पार्टने भी तो जाना चाहिए तो इनी veins के कारण हमारे blood में भी देखो vascular system होता है ना arteries or veins तो वैसे ही कुछ-कुछ काम यहां कर रही है जो transport for water, minerals and food materials का काम करेंगी ठीक है अच्छा अब बात आती है the shape, margin, apex, surface and the extent of incision of lamina varies in different leaves shape, सीधी सी बात है अब कहीं क्या हो सकता है कहीं, ऐसे shape हो सकता है कहीं, ऐसे shape हो सकता है जो भी lamina का है, ठीक है margin हो गया apex, apex है कोई pointed होगा, कोई गोला होगा, ठीक है, surface extent of incision यह सब बाते हैं कि बहुत सारी leaves जो हम आगे discuss करेंगे, ठीक है कि leaves में चाहिए उसका shape हो, surface हो, extent of incision हो, क्या है यह चीज़ें आपको आगे की slide में आएंगी, हाँ, simple यह है कि हमको एक ही तरीके की leaf दिखती नहीं है, ठीक है, अलग-अलग तरीके की leaf आपको दिखती है, तो क्या है यह types हम आगे discuss करेंगे, ठीक है, तो I hope कि leaf के बारे में एक basic idea आपको लग गया हो, वीडियो पसंद आए, तो like करो, comment करो, subscribe करो, love10 जो की मेरे referral code है, यह use करके आप unacademy से जोड़ सकते हो, मिलेगा, extra 10% का off, personally मुझ से जोड़ना है, तो मैंने अपना telegram link नीचे add कर दिया है, जहाँ पे मेरी classes का regular update आप पाते रहेंगे, तो चलिए thank you, इस class को सुनने के लिए मिलते हैं, next class में